भगवान के भरों से मत बैठिये, क्या पता भगवान हमरे भरों से बैठाओ मजे मजे में वो कुछ ऐसा कह गए, जो ना कभी होश में कहते, ना हम सोच सकते थे पर जिस अंदाज में वो कह गए, पता हम खुदा की मजा आ गया कि ना फुरसत है तुमसे ना काम है कोई, ना आदी है तुम्हारे ना आराम है कोई ना फुरसत है तुमसे ना काम है कोई ना आदी है तुमारे ना आराम है कोई कैसा सुरूर है तुमारा उतरता ही नहीं ना नशेडी है हम न जाम है कोई मैं क्या बताऊं वो कितना परीब है मेरे मेरा खयाल भी उसको सुनाई देता है मैं क्या बताऊं वो कितना करीब है मेरे मेरा खयाल भी उसको सुनाई देता है वो जिसने आँख अता की है देखने के लिए वो जिसने आँख अता की है देखने के लिए उसी को छोड़ के सब कुछ दिखाई देता है पहले आप फिर तुम फिर हम और अब तू पर आ गई और वो जो गोल गप्पे खा कर टिशू की जगे अपने डुपटे से मूँ पोचा करती थी टिक टोक पर चार फॉलोवर क्या बड़े कहती मैं सारे जमाने पर छा गई यह अदाश भे कितनी अजीब चीज़ होती किस चीज़ को पूरी जिंदेगी भूलने की कोशिश करो वो भूलती नहीं कभी एक चोटी सी चीज़ याद करने की कोशिश करती याद की अदर उनके हाथों में महंदी क्या लगी इधर हमारे अर्मान पीले हो गए और इस वक्त लगी नियुता हुआ लगी क्या बताएं भईया जिंदगी में कितना बड़ा धोका हुआ है जिसके साथ ब्याहके सपने देखते रहे उसका किसी और के साथ रोक का हुआ है आप्स अधिख साथ इसनारना है जुकी नियुकत योट थी हां मांगी हुई खुशियों से किसका भला होता है जितना अपनी तख्दीर में लिखा है वो जरूर अदा होता है Thank you very much, शुक्र रहाँ अर अपनी कलम को लेकर है कि जब कोई नहीं सुनता मेरी मरे सही होने पर भी तो मेरे हाथ में कलम और कागज आ जाता है और कमाना तो चाहता हूँ सिर्फ दो वक्त की रोटी पर टूटी छट देख कर मन में लाला जा जाता खैर खैर ये सब जो बोला वो तो जाना बस एक मजाग था चाहे हुआ हमारे बीच जो भी हमारे रिश्टा बहुत पाक था तुम अखबार में छपी कोई ताजा खबर सी मैं किसी कोने में छपा जापानी तेल का एड हूँ तुम पुलहड में गपशप करके पी जाने वाली चाहे हो मैं मुफ्त में दुकानदार से मांगे जाने वाला ब्रैड हूँ तुम पूरा में कोर्स और डेजर्ट सी मैं बहस करके फ्री में मांगा गया सेल एड हूँ और तुम मेरे प्रेजन्ट का इस एम और फ्यूचर का विल शैल हो मैं हमारे जगडे का वाजवर एंड हैड हूँ और तुम मानो ट्रेंडिंग वाला पूरा पबजी गेम सी मेरी जान में सबसे पहले नोकाउट होने वाला स्क्वैड हूँ तुम जट से पढ़े जाने वाली एक इंपोर्टन्ट मैसेज सा मैं जान भूज कर छोड़ा गया एक मैसेज अन्रेड हूँ और तुमने जितने फ्रेंड जोन किये उतने तो मेरे दोस्त भी नहीं मेरी जिन्दगी में सिर्फ तुम हो जिसके लिए मैं इतना मैड हूँ और ऐसे कैसे चलेगा दीदी और सबका कटेगा तो बस मजाग की बाते हैं मैं इज़त करता हर लड़की की पर लोग नहीं समझते इसलिए थोड़ा सैड हूँ और जाना बनना चाहती तुम जिन बच्चों की मम्मी मैं बनना चाहता उन्हीं का डैड हूँ तुम अखबार में छपी कोई ताजा ख़बर सी मैं किसी कौने में छपा जा पानी तेलता है शुक्रिया किसने दस्तक दी इस दिल पर कौन है आप तो नंदर हैं बाहर कौन है तुफानों से आख मिलाओ तुफानों से आख मिलाओ सैलाबों पर वार करो मलाहों का चक्कर छोड़ो तैर के दर्या पार करो कि कभी अकेले में मिलकर जोड़ दूँगा उसे जहां जहां से वह ठूटा है जोड़ दूँगा उसे और मुझे वह छोड़ गया यह कमाल है उसका इरादा मैंने किया था कि छोड़ दूँगा उसे इतने तवास तक मेरे ग्रूप में मैसिज नहीं आए जितनी तरी दो दिन में चैटिंग हुई है इतने तवास तक मेरे ग्रूप में मैसिज नहीं आए जितनी तरी दो दिन में चैटिंग हुई है और पावर बैंक भी जेब में रखते हो लगता है नहीं नहीं सेटिंग तेरा चुप रहना मेरे जहन में क्या बैठ गया इतनी आवाजें तुझे दी के गला बैठ गया यू नहीं है कि फक्त मैं ही उसे चाहता हूँ जो भी उस पेड़ की च्छाउंग में गया बैठ गया प्यासा था पीना छोड़ गया जिन्दा था जीना छोड़ गया प्यासा था पीना छोड़ गया जिन्दा था जीना छोड़ गया दीदी को मेरे लाप तप का पासवर्ड क्या मिला सर्दी में भी पसीना छोड़ हमारा जीने का तरीगा थोड़ा लग वेट्टे मरा जीने गाते तो नी लाइन बदल देगा क्या क्या कमाल करती है तेरे होटों की सुर्ث लाली चूती है ज़रा सशढ है घर पे पड़ती है गाली वर्न हमें कोई यार नी करें जैसी करनी वैसी बर्ली नामाने तो करके देख, जन्नत की है, दोजद भी है, नामाने तो मर के देख, क्या मात है, अपने एक शेर सुना तो जिसमें तुम समझते हो, तुमाई पूरी जिंदगी, एक शेर, तुझे प्यार करना नहीं आता, तुझे प्यार करना नहीं आता, मुझे प्यार के सिवा दुनिया में जीने के दो ही तरीके हैं एक तुझे नहीं आता, एक मुझे नहीं आता मैं तेरे बेवफा होने से परेशान नहीं अच्छा, अरे क्या कहना हो दिल लगाने को अभी सारा जहां बागी है